हे गाइस, देखो यहाँ पर लगभग मैं आपको कुछ ऐसे स्टॉक बताने जा रहा हूँ जो लगभग राकेश झुनझुनवाला के गुरु के पोर्टफोलियो में है। मतलब देखो राकेश झुनझुनवाला से भी कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टर है, मतलब उन्होंने भी काफ़ी अच्छा पैसा बनाया है बाजार में। उनके पोर्टफोलियो में पांच बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टॉक है जिसपे मतलब 2022 या 2023 आप जैसे ही बोल सकते हो आने वाले दिनों में या आने वाले सालों में भी काफ़ी अच्छा रिटर्न देखने को मिलने वाले हैं। और मतलब वो और धीरे धीरे माल खरीदा जा रहा है वहाँ पर, समझ रहे हो। एक बहुत ही बड़ा पोर्टफोलियो मैं आपको बता दूं, इंडिविजुअल जितने भी हैं इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर यहाँ पर, समझ रहे हो, सबसे बड़ा पोर्टफोलियो उन्हीं का आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर। और वैसे भी राकेश झुनझुनवाला कोई छोटे मोटे इन्वेस्टर भी नहीं है, समझ रहे हो। लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि मतलब कुछ कुछ ना कुछ ऐसा भी होता है जो उनसे भी बड़ा होता है, सीखना चाहिए हमें, सभी से सीखना चाहिए कुछ ना कुछ। तो कौन है यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देख सकते हो दमानी पोर्टफोलियो, झुनझुनवाला के गुरु हैं ये, इनका नाम है राधा किशन दमानी, जो लगभग डी मार्ट के ऑनर आपको देखने को मिल जाएंगे ये। और ये इनके पोर्टफोलियो में यहाँ पर देख सकते हो टॉप फाइव शेयर है, समझ रहे हो ना, जो लगभग बहुत ही अच्छा है इनके पोर्टफोलियो में। और आप भी देख सकते हो कि आपके पास ये सारे स्टॉक्स हैं या नहीं है। सारे नहीं है तो चलेगा, कुछ मतलब एक दो भी होना चाहिए, अगर नहीं भी है, एक भी नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप इस पर रिसर्च भी कर सकते हो यहाँ पर, सही है। तो कौन से कौन से स्टॉक है यहाँ पर देख सकते हो राधा किशन दमानी जी यहाँ पर। देखो मैं आपको बोलूँगा स्टॉक Market में पैसा कमाना है तो भाई बाल तो झड़ेंगे ही, समझ रहे हो ना। आप सोच रहे हो कि मैं यंग हूँ, मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी या थर्टी, मतलब जब आप स्टॉक Market में आए साल दो साल में कुछ बड़ा कर ले, तो ऐसा नहीं होगा। स्टॉक Market में आप पैसे नहीं, आपको पेशेंस भी देना पड़ेगा, समझ रहे हो। यहाँ पर सपोज मान लेते हैं कि आप किसी कंपनी, दो लोगों ने मिलकर एक बिजनेस स्टार्ट किया, समझ, दो लोगों ने मिलकर बिजनेस स्टार्ट किया, दिन रात मेहनत की, आपको क्या लगता है उन लोगों ने अपना पैसा नहीं लगाया होगा? जब एक स्टार्टअप होता है तो खुद का पैसा भी लगता है और पैसे से ज़्यादा मेहनत लगती है, दिन और रात की मेहनत लगती है, तब जाके एक सक्सेसफुल कंपनी बनती है, समझ लो, तब जाके बेनिफिट मिलता है। लेकिन स्टॉक Market में क्या होता है कि हम पैसा फेंक देते हैं, ऐसे लगता है कि स्टॉक Market गरीब है और हम अमीर हैं, हम पैसा फेंक देते हैं, होगा होगा देखा जाएगा। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ पेशेंस भी रखो, कुछ तो और दो वहाँ पर, तभी आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। इनके पोर्टफोलियो में पाँच इंपॉर्टेंट शेयर हैं, ये देख सकते हैं, पांच इंपॉर्टेंट शेयर है जहां पर लगभग इन्होंने लगभग लाखों शेयर खरीद रखे हैं और करोड़ों रुपए लगा रखे हैं, करोड़ रुपए यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले एवेन्यू सुपरमार्ट देखने को मिल जाएगा जिसमें लगभग 1.99 लाख करोड़, मतलब 2 लाख करोड़ तो केवल डी मार्ट एवेन्यू सुपरमार्ट में ही लगाया गया है। और उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ देख सकते हो इंडिया सीमेंट में लगभग 3.93, मतलब मान लेते हैं 4 लाख करोड़ शेयर खरीदा गया क्वांटिटी। उसके बाद यहाँ कितना है तो लगभग 814 करोड़ रुपए। और राधा किशन दमानी जी ने ये स्टॉक को अभी भी हाल फिलहाल में भी खरीदा है और लगभग कई बार मतलब बाय ऑन डिप किया है इन्होंने ये स्टॉक्स में। उसके बाद देख सकते हो ट्रेंड में आपको देखने को मिल जाएगा 54.21 लाख क्वांटिटी है जिसमें लगभग पाँच से छः सौ करोड़ के आसपास इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। वेस्टी इंडस्ट्री में देख सकते हो इनमें भी लगभग पंद्रह सौ सोलह सौ करोड़ के आसपास है। यहाँ देख सकते हो सुंदरम फाइनेंस, ये कंपनी लगभग सेवेंटी एटी परसेंट गिरावट में देखने को मिल रही है, सेवेंटी एटी परसेंट गिरावट है और लगभग फिफ्थ मल्टी बैगर मुझे लगता है यही राधा किशन, राधा किशन जी के ज़माने में यहाँ देख सकते हो, मतलब ये स्टॉक बनने वाला है मल्टी बैगर। राधा किशन जी के यहाँ पोर्टफोलियो में ये स्टॉक मल्टी बैगर बन सकता है, फ्यूचर मल्टीबैगर बोल सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, सुंदरम फाइनेंस होल्डिंग यहाँ पर देख लीजिएगा, जो लगभग आपको एटी वन रुपीज़ के आसपास दिख रहा है, जिसमें तीन परसेंट तक की तेज़ी है, थ्री परसेंट। और लंबे समय में तो देखो ये स्टॉक लगभग थ्री हंड्रेड रुपीज़ से गिर चुका, थ्री हंड्रेड रुपीज़, और अभी ये स्टॉक लगभग सेवेंटी परसेंट की गिरावट में देखने को मिल रहा है। और सबसे बड़ी चीज़, गिरावट तो केवल यहाँ पर हुई है, गिरावट तो केवल यहाँ पर हुई है, ये तो मैं आपको बोलूँगा ये तो कंसोलिडेट हो रहा है, समझ रहे हो, ये कंसोलिडेट हो रहा है, इसी लेवल के आसपास stock up down up down कर रहा है। कब से? 2019 से 2022 तक। फाइनेंस सेक्टर वाले सारे स्टॉक्स काफ़ी अच्छे रिटर्न निकाल के देते हैं, यहाँ तक कि उनके पेनी स्टॉक्स भी। तो इतने गिरे हुए स्टॉक्स में राधा किशन दमानी जी ने काफ़ी अच्छा अमाउंट लगाया है अपने हिसाब से, और ये कंपनी का लगभग 2000 करोड़ का Market कैप देखने को मिल जाएगा। 70% गिरावट में है ये कंपनी, लेकिन फिर भी ये कंपनी डिविडेंड देती है। वाह, कितनी अच्छी चीज़ है ना, बहुत अच्छी चीज़ है, डिविडेंड देती है कंपनी। बिल्कुल डेट फ्री भी आपको देखने को मिला है। लगभग 2700 करोड़ का कंपनी के पास लगभग क्या बोलते हैं रिजर्व पड़ा हुआ है, जीरो डेट है, एक भी प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको बोलूँगा कंपनी काफ़ी पॉजिटिवली देखने को मिल रही है यहाँ पर, और लोग मौके पे चौके पे मार रहे हैं यहाँ पर। ये स्टॉक्स में लगभग कितना उठाया गया है तो seventy one, seventy two percent तक की इस यहाँ देख सकते हो होल्डिंग उठाई जा रही है। लास्ट मतलब डिलीवरी लास्ट वर्किंग डे पे हम बोल सकते हैं, एक दिन का ही आपको बताया जा रहा है। तो लोगों ने काफ़ी अच्छा माल भी खरीदा है, बेचने वाले तो ज़्यादातर लोग हैं नहीं यहाँ पर, केवल खरीदने वाले देख रहे हैं। तो मैं आपको बोलूँगा राधा किशन दमानी जी के पोर्टफोलियो में ये एक स्टॉक है जो थोड़ा छोटा है, और इंडिया सीमेंट, ये है राधा किशन दमानी जी का मतलब फेवरेट सभी फेवरेट शेयर, जिन्होंने लगभग 3-4 सालों से यहाँ पर खरीदारी कर रहे हैं राधा किशन दमानी जी। और आज के डेट में देखिएगा मतलब लास्ट वर्किंग डे में ये स्टॉक 15% से भी तेज भागा, बहुत ही मतलब अद्भुत गजब ही देखने को मिल गया। पिछले 5 दिनों में 24% का, पिछले एक महीने में अगर देखेंगे तो 24% गया, 6 महीने में देखो 25%, मतलब अभी अभी ये स्टॉक चलना स्टार्ट किया, देख सकते हो अभी अभी ये स्टॉक चलना स्टार्ट किया। समझ लो सीमेंट वाली कंपनी अगर चाहेंगे तो राधा किशन मतलब एक खबर भी आई थी कि राधा किशन दमानी जी मतलब इस पूरी कंपनी को ही खरीद लेना चाहते हैं, कंट्रोल पाना चाहते, लेकिन उन्होंने बोला कि नहीं ऐसा नहीं है। Seven to eight thousand crore के आसपास कंपनी का Market कैप आपको देखने को मिल जाएगा। ये ईयर ऑन ईयर का आपको प्रॉफिट देखने को मिला, ईयर ऑन ईयर का। पहले तो कंपनी देखो ठीक ठाक प्रॉफिट में थी, लेकिन उसके बाद कंपनी लॉस में थी, फिर नॉर्मल प्रॉफिट होता था, फिर देखो नॉर्मल प्रॉफिट, और इस बार कंपनी ने लगभग एक रिकॉर्ड हाई बनाया है, जो कि लगभग देखोगे तो 207 करोड़। मतलब पहले देखोगे तो पहले कंपनी ने कभी 200 करोड़ को क्रॉस नहीं किया था, कभी भी क्रॉस नहीं किया था। यहाँ पर देख लो ये 200 क्रॉस है, लेकिन ये नेगेटिव में है, लॉस में। पहली बार कंपनी ने इस साल लगभग लगभग मैं आपको बोलूँगा कि मतलब पिछले 5 या 10 सालों को सारे प्रॉफिट को तोड़ के लगभग आज के डेट में हाई प्रॉफिट बनाया गया। और इसी वजह से इसका ईपीएस देखोगे अर्निंग पर शेयर तो लगभग आज के डेट में मतलब देखोगे सिक्स टू सेवन रुपीज़ के आसपास होने वाला। पहले एक रुपये, दो रुपये, एक रुपये, दो रुपये होता, होता था, बस उतना ही होता था। ये कंपनी यहाँ पर देख सकते हो, जिस कंपनी का नाम है इंडिया सीमेंट। ये लगभग सीमेंट के लिए भी काम करता है और सीमेंट बनाने के लिए कुछ स्टोन या कुछ केमिकल टाइप का होता है उसके लिए भी काम करता है ये कंपनी, समझ लो। सेवन थाउजेंड करोड़ का Market कैप है, इतनी छोटी कंपनी भी नहीं है, लगभग टू फोर्टी रुपीज़ के आसपास अभी देखने को मिल रहा, लेकिन कुछ बड़ा हो सकता है यहाँ पर, इतना तो है, लगभग forty zero point four two percent के आसपास डिविडेंड भी देती है। और तो मैं आपको बोलूँगा ये सारे स्टॉक्स बड़े-बड़े हैं, इनके बारे में तो आपको पता ही होगा। ये पांच में से कौन से स्टॉक आपको ज़्यादा अच्छे लगते हैं आप कमेंट करके बता सकते हैं। और मैं आपको बोलूँगा कि ये सारे स्टॉक्स आप ध्यान रखिएगा, मतलब ये नॉर्मल कंपनी नहीं है। भले ही मैं आपको बोलूँगा कंपनी का फंडामेंटल ठीक हो, ठीक नहीं है, प्रॉफिट में है, लॉस में है, कोई भी है, लेकिन मैं आपको बोलूँगा ये सारे स्टॉक्स नॉर्मल नहीं है, हमसे अलग है। और हमारी जो देखने की नज़रिया होती है ना, उससे कई गुना ज़्यादा लगभग वो दूर से ही देख लेते हैं क्या सही है क्या गलत है, समझ रहे हो। हम नज़दीक जाने के बाद भी ऐसी कंपनी को नहीं ढूंढ पाएंगे यहाँ पर। बाकी वो जो बड़े वाला है उसके बारे में तो आपको पता ही होगा, आप देख भी सकते हो, है कि नहीं। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आप N S C, B S C, mutual fund कुछ भी खरीद सकते हो। जो चार्जेस वगैरह रहेंगे बहुत छोटे रहेंगे। डीमेट अकाउंट तो बिल्कुल फ्री रहेगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।